Hello friends, welcome back to our channel. आज की जो वीडियो रहने वाली है ये वीडियो सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में अपन देखेंगे कि आपकी जो थ्योरी के जो सब्जेक्ट्स है इनको आपको एग्जाम में किस तरह से आपको इनको attend करना है, किस तरह से आपके अच्छे Marks आएंगे इनके अंदर, इनसे रिलेटेड जो भी आपकी ज़रूरी बातें हैं वो सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आपको जो पेपर है वो उसको आपको किस प्रकार से attend करना है कि ताकि आपके थ्योरी में भी अच्छे Marks आ जाएँ। तो ये important है, तो आपको वीडियो एंड तक देखनी है। आपको मैं सारी चीज़ें बताऊँगा कि आपको क्या क्या चीज़ें करनी है पेपर करने से पहले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखो, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपकी जो अपन बात कर रहे हैं इस वीडियो में, अपन बात कर रहे हैं 2022 सेशन की। तो देखो, जो 2022 का जो सेशन है इसमें आपका जो सिलेबस हुआ यानी कि वो आपको पेपर केवल 50% ही attend करना है। तो आपको क्या करना है, केवल तीन क्वेश्चन attend करने हैं 10 के अंदर से, और यूनिट की बाध्यता को भी क्या कर दिया है, समाप्त कर दिया है। तो आप कोई से भी तीन क्वेश्चन attend कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, सबसे पहला पॉइंट क्या ध्यान में रखना है कि आपको जाते ही सबसे पहले उन 10 में से उन तीन क्वेश्चन को आपको डिसाइड करना है जो आप करने वाले हो। और जैसा कि आप सभी को पता है कि जो 2022 का जो सेशन है एग्जाम का, इसमें आपकी जो यूनिट की जो बाध्यता है उसको भी क्या किया यूनिवर्सिटी ने समाप्त कर दिया है। तो आपको जो यूनिट की बाध्यता है उस पर आपको बिल्कुल ध्यान नहीं देना, यानी कि आप एक यूनिट के दो क्वेश्चन attend कर सकते हो, ये आपको पता होगा। तो आपको क्या करना है, उन 10 में से आपको जो भी तीन क्वेश्चन सबसे अच्छे आते हैं ना उनको आपको सेलेक्ट कर लेना है कि आपको इन तीन क्वेश्चन को ही क्या करना है, कंप्लीट करना है। वो तीन क्वेश्चन आपको जो आते हैं ना सबसे अच्छे, उनको आपको क्या करना है, सबसे पहले सेलेक्ट करना है। इसके बाद में सेकंड पॉइंट पर क्या ध्यान रखना है कि इन तो इन तीन में से भी आपको जो दो सबसे अच्छे आते हैं ना पहले उनको आपको attend करना है। और ऐसा क्यों, इसके बारे में अपन आगे बात करेंगे, नंबर से रिलेटेड है ये चीज़, इसको अपन आगे बात करेंगे। थर्ड नंबर पे आपको जो पॉइंट ध्यान में रखना है वो ये रखना है कि अगर आप एक ही यूनिट के दो क्वेश्चन attend कर रहे हो तो उनको एक साथ attend करना, ऐसे नहीं आगे पीछे करो। आगे पीछे करोगे तो नंबर कर सकते हैं। अगर आपने एक यूनिट के दोनों क्वेश्चन करने हैं तो एक साथ करो, अलग अलग मत करना, वरना आपके नंबर कर सकते हैं। इसके बाद में बात करते हैं अपन नेक्स्ट पॉइंट की। देखो, नेक्स्ट पॉइंट पे अपन बात करेंगे जो Marks है उनको रिलेटेड की, यानी कि आपको जो क्वेश्चन है उनको आपके नंबर कितने मिलने वाले हैं। देखो, फर्स्ट और सेकंड वाला जो क्वेश्चन है वो दोनों ट्वेंटी ट्वेंटी Marks के रहने वाले हैं। इसके बाद में जो आपका थर्ड क्वेश्चन आएगा वो केवल टेन Marks का होगा, क्योंकि आपका जो पैटर्न है वो क्या हुआ है, फिफ्टी परसेंट हुआ, तो आपके जो Marks भी आएंगे वो फिफ्टी में से आएंगे। उसके बाद में वो क्या हो जाएंगे, डबल हो जाएंगे। जो भी आपके Marks आएंगे वो जस्ट आपके डबल हो जाएंगे। तो आपको जो नंबर मिलेंगे वो कैसे मिलेंगे भाई, फर्स्ट क्वेश्चन में आपको बीस में से मिलेंगे, सेकंड में भी आपको बीस में से मिलेंगे, और लास्ट वाला जो होगा उसमें आपको दस में से ही Marks मिलने वाले हैं। तो आपको क्या करना है कि जो फर्स्ट और जो सेकंड क्वेश्चन है वो आपको अच्छे से आना चाहिए और सबसे पहले आपको इन दोनों पे ही अटैक करना है। अब देखो, अगर मैं बात करूँ नंबर वाइज, तो नंबर वाइज देखो फर्स्ट वाला जो क्वेश्चन है उसको ट्वेंटी Marks का, सेकंड वाला भी ट्वेंटी Marks का, लेकिन जो थर्ड क्वेश्चन रहेगा वो टेन Marks का ही रहेगा। तो इसलिए आपको क्या करना है, टाइमिंग में भी कम कम ध्यान देना है थर्ड वाले क्वेश्चन पे, यानी टाइमिंग कम देनी है आपको थर्ड वाले क्वेश्चन को, ज़्यादा टाइमिंग देनी है आपको फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन को। एवरेज अगर अपन देखें तो तीस तीस मिनट के तीनों क्वेश्चन होते हैं, लेकिन आपको तीस मिनट लास्ट वाले क्वेश्चन में नहीं देनी। जो तीसरा क्वेश्चन है उसको आपको तीस मिनट बिल्कुल नहीं देनी, उसको आपको केवल बीस मिनट देनी है कि बीस मिनट के अंदर अंदर आप उसको लिख दो। बाकी की इसकी जो दस मिनट बच गई वो आपको फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन में देनी है। वहाँ पे आपको लाइनिंग वगैरह सारी खींच के एकदम प्रॉपर तरीके से फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन को अच्छे से attend करना है। लाइनिंग का मेरा मतलब है कि जो भी आपने पॉइंट्स वगैरह लिखे हैं उनके नीचे अंडरलाइन वगैरह कर देना पेंसिल से, साथ में क्वेश्चन जब एंड हो जाए उसके बाद में भी लाइनिंग खींच देना डबल, उसके बाद में आपको एकदम प्रॉपर तरीके से फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन को attend करना है। इसके बाद में जो लास्ट की जो ट्वेंटी मिनट बच जाएगी ना, यानी सेवेंटी मिनट आपको देनी है फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन को, लाइनिंग वगैरह पूरा खींच को जाके, मतलब एकदम प्रॉपर आपका फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन हो जाना चाहिए।
इसके बाद में आपको जो थर्ड क्वेश्चन है उसके लिए आपको बीस मिनट बचा के रखनी है और उस बीस मिनट के दौरान आपको उस थर्ड क्वेश्चन को पूरा attend करना है, क्योंकि देखो जो थर्ड क्वेश्चन है उसमें आपको टेन में से ही Marks मिलेंगे, तो थोड़ा कम टाइम देना इसको, जो ज़्यादा टाइम देना आपको फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन को देना है, क्योंकि वहाँ पे आपको ज़्यादा Marks मिलने वाले हैं। तो फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन में आपको ज़्यादा Marks मिलेंगे, तो ज़्यादा टाइम आपको फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन को देना है। थर्ड वाला जो क्वेश्चन है उसको आप बीस मिनट दो, बाकी की जो दस मिनट बची वो भी आप क्या करो उसमें फर्स्ट मिनट फर्स्ट और सेकंड वाले क्वेश्चन में ही दो, तो अच्छा रहेगा आपके लिए। देखो जो थ्योरी का जो सब्जेक्ट होता है ना, इनमें क्या होता है कि आपको काफ़ी सारा लिखना पड़ता है, तो जो टाइम होता है ना वो काफ़ी कम मिलता है। तो आपको नेक्स्ट पॉइंट में इसी बात का ध्यान रखना है कि आपकी जो स्पीड होनी चाहिए ना वो एकदम अच्छी होनी चाहिए, तभी आपका पूरा पेपर अटेंड हो पाएगा, अदरवाइज आपका पेपर अटेंड नहीं हो पाएगा। तो आपको आपको अपनी स्पीड पर एकदम ध्यान रखना है, यानी आप जल्दी जल्दी आपको पेपर लिखना है और स्पीड धीरे धीरे आपकी बढ़ती जानी चाहिए, तभी आप लोग पेपर पूरा अटेंड कर पाओगे। तो मैं आपको यही बोलूँगा कि जब आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे ना तो आप लिख के लिख के प्रैक्टिस करना घर पर, ताकि आप लोग एग्जाम में आराम से लिख पाओ और डेढ़ घंटे के अंदर अपने पूरे तीन क्वेश्चन अटेंड करके आ सको। क्योंकि देखो जिन्होंने भी अभी तक थ्योरी के पेपर दिए ना, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स आपको ऐसे ही देखने को मिलेगा कि डेढ़ घंटे के अंदर तीन क्वेश्चन अटेंड नहीं कर पाते। तो इसलिए आपको क्या करना है कि जो टाइम को एकदम प्रॉपर तरीके से आपको यूज़ में लेना है और उसी हिसाब से आपको लिखना है, चाहे आप प्रैक्टिस कर सकते हो घर पर इसके लिए, तभी आपका जो डेढ़ घंटे में तीन क्वेश्चन पूरे अटेंड हो। अब देखो अपन बात करते हैं important पॉइंट पे, और वो important पॉइंट ये है कि आपको क्वेश्चन किस तरह से attend करने हैं उसके ऊपर अपन बात करते हैं। देखो क्वेश्चन को attend करने के काफ़ी सारे तरीके होते हैं। देखो अगर मैं बात करूँ कि आपको क्वेश्चन को किस तरह से attend करना है इसको लेकर, तो आपको क्या करना है कि जैसे मतलब कोई भी क्वेश्चन आता है तो उसमें क्या करते हैं, जैसे स्टार्टिंग में क्या पूछते हैं, दो या तीन चीज़ पूछता है क्वेश्चन के अंदर। तो सबसे पहले तो क्या पूछता है वो उस चीज़ का अर्थ पूछता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अर्थ लिखना है। अर्थ में क्या लिखना है, सबसे पहले आपको सामान्य अर्थ लिखना है, उसके बाद में जो विद्वानों द्वारा जो डेफिनेशन दे रखी है उसके बारे में वो आपको लिखनी है, दो से तीन विद्वान आप लिख सकते हो। इसके बाद में आपको निष्कर्ष के रूप में परिभाषा लिखनी है। इस तरह से आपका डेढ़ पेज परिभाषा के अंदर भर जाता है आराम से। इसके बाद में आपको जो भी उसने पूछी है महत्व वगैरह, गुण वगैरह, कैरेक्टरिस्टिक्स वगैरह, जो भी चीज़ पूछी है उसके बारे में आपको डिस्क्राइब करना है सारी चीज़ें। अगर आपके पास टाइम और आप डायग्राम वगैरह बना सकते हो, जैसे पॉइंट्स वगैरह को डायग्राम वगैरह में शो करते हैं ना, जैसे गोले वगैरह बना करके, उस तरह से अगर आपके पास टाइम आप शो कर सकते हो तो शो करके आना, अच्छे से कॉपी को आपको attend करके आना है ताकि वो आपके ज़्यादा से ज़्यादा Marks दे सके। तो इसलिए आपको अपनी कॉपी को अलग दिखा के आना है ताकि वो क्या करे ज़्यादा से ज़्यादा Marks. बाकी आप अंडरलाइन वगैरह के लिए क्या कर सकते हो, पेंसिल को यूज में ले सकते हो, वो आपके लिए बेस्ट रहेगा। और ज़्यादा से ज़्यादा आप क्या करना, अच्छे से कॉपी को लिख के आना, यानी आपकी जो राइटिंग है वो एग्जामिनर को समझ में आनी चाहिए, वो आपके आराम से अच्छे Marks देगा। देखो अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट काफ़ी important है, इसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट ने इस पे कमेंट भी किया कि एक क्वेश्चन के अंदर कितना पेज भर के आए हैं। तो, तो पेज जो होंगे या आपको कितने पेज भरने हैं डिपेंड करेगा कि आपका जो क्वेश्चन है वो क्या पूछ रहा है, उस हिसाब से आपको पेज भरने पड़ेंगे। लेकिन फिर भी मैं अगर आपको मिनिमम बताऊं कि आपको मिनिमम कितने पेज भरने चाहिए क्वेश्चन के अंदर, तो आपको मिनिमम भरने चाहिए छः पेज, आपको मिनिमम भरने चाहिए। हिंदी मीडियम के लिए मैं बता रहा हूँ कि मिनिमम आपको छः पेज भरने ही होंगे किसी एक क्वेश्चन के अंदर। मिनिमम बात हो रही है आपकी, थोड़े बहुत आगे पीछे भी हो सकते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है जो क्वेश्चन की जो लेंथ होती है वो थोड़ी बड़ी होती है, यानी काफ़ी सारी चीज़ें पूछता है क्वेश्चन, तो उसमें आपके जो पेज है वो थोड़े ज़्यादा या फिर ऊपर नीचे हो सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उसमें। लेकिन ज़्यादा नीचे भी नहीं होनी चाहिए और ज़्यादा ऊपर भी नहीं होना चाहिए, यानी कि नौ नौ से ज़्यादा पेज आपके नहीं बढ़ने आपको किसी भी क्वेश्चन के अंदर। आपको मिनिमम आपको छः पेज भरने और मैक्सिमम आपको नौ पेज भरने, इससे ज़्यादा आपको नहीं भरने हैं किसी भी क्वेश्चन के अंदर। अगर मैं बात करूँ इंग्लिश मीडियम की तो देखो इंग्लिश मीडियम के अंदर अगर मैं बात करूँ मिनिमम तो मिनिमम पाँच पेज आपको भरने पड़ेंगे किसी भी क्वेश्चन के अंदर, साढ़े चार या फिर पाँच सौ आपको भरने ही पड़े। मिनिमम बात की जा रही है आपकी, बाकी आपके जो क्वेश्चन है उसकी लेंथ पर डिपेंड करेगा, कई बार ज़्यादा भी हो सकते हैं। देखो जो तीसरा जो क्वेश्चन आएगा, यानी जो थर्ड क्वेश्चन होएगा, उसमें पूछते हैं कि भाई कितने पेज भर के आए। देखो जो तीसरा क्वेश्चन है वो Marks केवल उसके टेन है, बाकी वो आपको आंसर पूरा लिख के आना है, यानी तीन क्वेश्चन आपको पूरे पूरे attend करने हैं, कोई इसमें रियायत नहीं है कि आप उसको आधा करके आओ, नहीं, तीन क्वेश्चन आपको पूरे ही attend करने हैं। तो आपको क्या करना है, उसमें जहाँ तक हो सके ना, जितनी कोशिश आपको जो भी आता है ना सारी चीज़ें लिख के आओ, जितना आप, आपके पास टाइम हो उतनी देर आप उसको लिखते रहो, यानी उसको आपको आधा अधूरा नहीं छोड़ के आना है, कोशिश करनी है कि आप उसको भी पूरा पूरा attend कर सको। लेकिन वहाँ पे आपको जो Marks मिलेंगे वो टेन मतलब दस नंबर के हिसाब से आपको Marks मिलने वाले हैं वहाँ पे, इसलिए मैं बोलूँगा कि उसको आप थोड़ा लास्ट में करना और कम टाइम कम टाइम देना उसको। अगर आप उसमें चार से पाँच पेज भी भर के आ जाते हो ना तो भी वो आपके अच्छे Marks दे देगा उसके अंदर। तो इसलिए मैं आपको बोलूँगा कि उसको थोड़ा आप कम टाइम दो, ज़्यादा टाइम दो आप फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन को, उनको आप अच्छे से attend करो, क्योंकि उनमें आपके ज़्यादा से ज़्यादा चांसेज है अच्छे Marks आने की। थर्ड वाले क्वेश्चन में भी आपके Marks हैं, लेकिन उसको आप थोड़ा कम टाइम दे सकते हो, क्योंकि उसमें जो आपको Marks मिलने वाले हैं वो दस में से मिलने वाले हैं। तो इसलिए आप क्या करो, फर्स्ट और सेकंड में थोड़ा ज़्यादा टाइम दो और थर्ड वाले में बीस मिनट भी काफ़ी है। देखो अगर आप कॉपी भर के आओगे तो कॉपी में जो भरने का मतलब है कि अगर आप सही से लिख के आओगे तो ही नंबर मिलेंगे, अदरवाइज नंबर नहीं मिलेंगे कॉपी भरने का। काफ़ी सारे स्टूडेंट बोलते हैं कॉपी भरने के नंबर मिलते हैं क्या, इसके रिलेटेड एक अलग वीडियो आएगी, उसमें मैं आपको सारी चीज़ बता दूंगा कि कॉपी भरने के नंबर किस हिसाब से मिलते हैं, किस हिसाब से नहीं मिलते। अगर आपने सही लिखा होगा तो ही मिलेंगे, अदरवाइज आपको नंबर नहीं मिलेंगे कॉपी भरने के। तो अगर आपने सही सही चीज़ लिखी है, जो चीज़ पूछी गई है क्वेश्चन में, अगर आप वो लिखते हो तो आपको नंबर मिलेंगे, अदरवाइज कॉपी भरने का कोई मतलब नहीं रहता। तो आपको क्या करना है, अपनी कॉपी को एकदम अच्छे से attend, एकदम जो भी क्वेश्चन आपको तीन क्वेश्चन आपको जो भी अच्छे से आते हैं पहले आपको उनको सेलेक्ट करना है, उसके बाद में आप उनको अच्छे से attend करके आने हैं। जो चीज़ पूछी जा रही है वो चीज़ बताओ, डेफिनेशन आप अगर आपके पास टाइम है तो आप लिख सकते हो, जो भी चीज़ पूछी जा रही है उस पॉइंट से रिलेटेड आप डेफिनेशन अगर आपको आती है तो थोड़ी बहुत डेफिनेशन आप लिख सकते हो। उसके बाद में जो भी उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स वगैरह जो भी उसने पूछा है वो चीज़ें आप सारी चीज़ उसके बारे में बता के आओ अच्छे से। हैंड राइटिंग का ध्यान रखना, टाइम का एकदम ध्यान रखना, टाइम एकदम मतलब आपको एकदम प्रॉपर तरीके से टाइम का ध्यान रखना है, क्योंकि टाइम काफ़ी जल्दी जल्दी आपको लगेगा, पता ही नहीं चलेगा आपको कब आपके डेढ़ घंटे पूरा हो गया। तो इसलिए आपको टाइम पर बिल्कुल फोकस रखना है, एक घड़ी लेके जाना चाहिए एग्जाम में, लेकिन आपको टाइम पर बिल्कुल फोकस रखना, तभी आपका पूरा पेपर पूरा हो पाएगा, अदरवाइज आपका पेपर छूट सकता है। तो इसलिए आपको टाइम का बिल्कुल ध्यान रखना है एग्जाम के दौरान। तो I hope आपकी जो भी क्वेरी थी वो सारी दूर हो गई होगी, आपको पता चल गया होगा कि किस तरह से आपको थ्योरी की जो एग्जाम है उनमें आपको पेपर attend करना है। तो मिलते हैं नई वीडियो में कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you for watching this video.